नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में आपका एक बार पुनः स्वागत है। मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब के पसंदीदा चैनल GO vlogs में। एक पुरुष जातक हैं, एक दार्शनिक किस्म की हथेली है और सकारात्मक सोच वाला व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपका जो बृहस्पति का पर्वत है, उस पर्वत पे इस प्रकार की लकीरें यहाँ पे जाती हुई दिख रही हैं और एक लकीर इस प्रकार से आती हुई इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई दे रही है और जो इस प्रकार के साइन को यहाँ पे बना रहा है। साथ में देखेंगे धीरे धीरे यहाँ पे आप इस प्रकार के साइन भी देख रहे हैं जो वर्ग के साइन बन रहे हैं, चतुष्कोण जिन्हें कहते हैं। और आपका जो अंगूठा है अगर इसको देखते हैं तो ये इस प्रकार की आकृति को यहाँ पे बना रहा है। जो भी चिन्ह है बृहस्पति को छोड़ करके, सूर्य पे जो चिन्ह बन रहे हैं अभी उदयमान स्थिति में है। आपका अंगूठा जो शुक्र पर्वत से प्रभावित है वो भी एक निश्चित वर्ष की आयु से सफलता की स्थिति को दिखा रहा है। सबसे पहले अगर हम बात करें बृहस्पति के जो ये लकीरें हैं, ये आपके प्रोग्रेस और आपकी आध्यात्मिकता को बता रहा है कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं आप व्यापार की तरफ जाने वाले हैं और व्यापार में सफलता की सीमा को पार करने वाले हैं। वहीं आपका सूर्य पे जो ये चतुष्कोण है, जो ये त्रिभुज है, ये बता रहे हैं कि आने वाले समय में जो आपकी आर्थिक स्थिति है वो जबरदस्त रहने वाली है। चतुष्कोण बता रहा है कि निश्चित तौर पे आपको धन, धान्य, मान, यश, पद, प्रतिष्ठा यानी जीवन की हर ऊंचाई को पाने में सफलता की स्थिति को हासिल करने वाले हैं और कहीं ना कहीं व्यापार की स्थिति को दिखा रहा है। लेकिन कब से देखिएगा, यहां पे अंगूठा स्पष्ट तरीके से कह रहा है कि जीवन काल के छप्पनवें वर्ष के बाद से व्यापार में बड़ी सफलता है, व्यापार में जाएंगे, उससे पहले अगर जाते हैं तो नुकसान होगा।
उससे पहले जीवन में कहीं ना कहीं आपका संघर्ष बना रहेगा। जल्दबाजी करेंगे तो धन हानि होगी। और उससे पहले व्यवसाय अगर करते भी हैं तो व्यवसाय में नुकसान उठाना पड़ेगा। और उसमें भी विशेषकर पार्टनरशिप में, चाहे अपने परिवार के ही सदस्य के साथ हो, पार्टनरशिप में छप्पनवें वर्ष से पहले व्यापार नहीं है। और उससे पहले खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आने की संभावना है। और जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है, वर्तमान स्थिति को देखें तो लेट में बन रही है, बहुत लेट कहेंगे इसको। छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय आपके जीवन में आ रहा है। विदेश के योग भी बन रहे हैं, लेकिन वो छप्पन वर्ष के बाद बन रहे हैं, ठीक सत्तावनवें वर्ष से। ठीक, ये स्थिति इस चीज को बता रही है। अब थोड़ा सा एक लकीर और देखते हैं स्पष्ट तरीके से, फिर आपके सवाल भी लेते हैं और आपकी हथेली का बारीकी से विश्लेषण भी करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो आपकी हृदय की लकीर इस प्रकार से जाती हुई पूरी हथेली को पार कर रही है, लेकिन एक लकीर यहाँ से इस प्रकार से जा रही है और ये लकीर इन दोनों उंगलियों के बीच में जा रही है, जो आपकी महत्वाकांक्षा को बता रही है कि कहीं ना कहीं महत्वाकांक्षा बड़ी मात्रा में आपके अंदर है। सोच भी आपकी बहुत आगे बढ़ने की हो रही है, इच्छा भी आपकी टॉप लेवल पर पहुंचने की हो रही है और कर्म भी आपके उस ओर जाते हुए दिखाई दे रही है। और अपने बलबूते पे सर्वथा सफल होंगे, हथेली की ये लकीर कह भी रही है। ठीक, तो इन चीजों को ये दिखा रहा है। अब यहां पे देखिएगा, ये आपकी जो है इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है ये है देवगुरु बृहस्पति का पर्वत। ये बृहस्पति का पर्वत बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा साधारण स्थिति में आ गया है। और जब ये साधारण स्थिति में आता है तो आपके अंदर भी ये साधारणता दे रहे हैं, एक सामान्य व्यक्तित्व देते हुए ये दिखाई दे रहे हैं। अब देखिएगा, बृहस्पति जब ऐसा होता है, विशेष देखिएगा, तो आपके पास कितना भी ज्ञान हो, उस ज्ञान को इंप्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। चाहे आप कितने भी ज्ञानी हैं, कितने भी नॉलेज आपके अंदर है, बृहस्पति साधारण है तो निश्चित रूप से उस ज्ञान को इंप्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। अगर ऐसे में विवाह नहीं हुआ है तो क्या होता है, विवाह बहुत देर से होते हैं, विवाह में अड़चने आती हैं, रिश्ता नहीं बन पाता है। अगर विवाह हो गया हो तो वैवाहिक स्थिति तनावपूर्ण रहती है। वैवाहिक जीवन का जो सुख का भोग है वो व्यक्ति नहीं कर पाता है, मन मुटाव की स्थिति ज्यादा बन जाती है। ठीक है ना। आपने सवाल भी किया था, क्या पारिवारिक कलेश ऐसे ही चलता रहेगा? देखिएगा, जब तक आपका बृहस्पति इस प्रकार से हो, ठीक है ना, तो पारिवारिक कलेश रहेगा। और उसके साथ साथ देखेंगे तो शुक्र अति बली हो गया, यहाँ पे जबरदस्त फूल गया है। जब शुक्र इस प्रकार से फूलता है, बृहस्पति इस प्रकार से कमजोर होता है, तो व्यक्ति को मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर भी, सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं मिल पाता है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर भी अभाव की स्थिति जन्म लेती है। और ये दाम्पत्य जीवन का सुख, परिवार का सुख, कुटुंब के सुख को विशेष दर्शाता है। तो जब तक ये अति बली रहेगा तो परिवार का जो सहयोग है, जो सपोर्ट है, उस रूप में नहीं मिल पाएगा। दाम्पत्य जीवन में भी कहीं ना कहीं जो सुख का भोग है नहीं कर पाएँगे। तो क्या करना है आपने, बृहस्पति को ठीक करना है। बृहस्पति के ठीक होते ही, अभी बृहस्पति ढैया में है, शुक्र का पर्वत भी ढैया में है, तो क्या है, ढाई वर्षों तक तो अभी जो है आपने केवल प्रयास करना है विधिवत तरीके से। और जब आप निश्चित तौर पे एक सही दिशा की तरफ प्रयास करेंगे तो उसके बाद का जो समय है वो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। और विशेष करके देखो, स्पष्ट तरीके से कहूँ तो छप्पनवें वर्ष के बाद का समय ही आपके लिए सभी तरह से सर्वोपरि है। अब आपने दूसरा क्वेश्चन लिखा है, पत्नी वो बड़े बेटे से विचार कैसे मिलेंगे? आपका शुक्र और बृहस्पति के ऊपर डिपेंड करेगा। मैं शुक्र का भी उपाय दे रहा हूं, बृहस्पति का भी उपाय दे रहा हूं। अगर आपने विधिवत तरीके से कर लिए तो निश्चित रूप से जो है आप ये चीज कर पाएंगे। तीसरा आपका क्वेश्चन है, छोटा बेटा विदेश में है, मैं उसके साथ मिलकर वहां हैंडलूम का बिजनेस करना चाहता हूं, कब तक पॉसिबल है? मैंने बता दिया आपका अंगूठा देखकर कि छप्पनवें वर्ष के बाद का समय आपका व्यापार का भी अच्छा है, विदेश जाने का भी अच्छा है और परिवार के साथ सामंजस्य बिठाने के लिए भी बहुत शानदार है।
अब आपने जो है चौथा सवाल किया है स्वास्थ्य। देखिएगा, जब तक ये शुक्र अति बली अवस्था में रहता है तो शारीरिक स्वास्थ्य या मानसिक स्वास्थ्य में विकार देता है। या बृहस्पति बहुत ज़्यादा खराब होने बैठ जाए तो शारीरिक स्वास्थ्य या मानसिक स्वास्थ्य में विकार देता है। तो इन करीबन करीबन चार वर्षों तक आपको मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सचेत रहना है। बहुत बड़ी संकट में डालने वाली बीमारी नहीं होगी, लाई लाइलाज बीमारी नहीं होगी जो कहीं ना कहीं जीवन को बर्बाद करे, उस तरफ से निसंकोच रहे। लेकिन मानसिक तनाव और जो है छोटे मोटे स्वास्थ्य संबंधी विकारों से बच के रहना। व्यापार, व्यापार के लिए हमने बता दिया है छप्पनवें वर्ष के बाद का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। गृह शांति, गृह शांति के लिए भी हमने समय बता लिया कि अभी ढाई वर्ष थोड़ा सा जो है ज़्यादा संघर्षमय है, उसके बाद चीज़ें ठीक होने बैठ जाएंगी और छप्पनवें वर्ष के बाद चीज़ें बहुत अच्छी हैं। और धन, धन के बारे में हमने पहले ही आपको जो है सूचित कर दिया है। अब आते हैं हम बृहस्पति पे पुनः। देखिएगा, बृहस्पति ऐसे हो तो वैवाहिक जीवन के लिए हमने बता दिया है। संतान, अगर संतान नहीं हुई हो ऐसे व्यक्ति की तो संतान होने में क्या होती है, कठिनाइयां होती है, संतान देर से होती है, चिंताएं रहती है। और संतान हो तो संतान का जो सुख है वो पूरी तरह से प्राप्त नहीं होता, परिस्थितियां चीजों को बदल देती हैं, उनसे या तो विचार नहीं मिलते हैं या तो वो आपसे दूर रहते हैं, ठीक है ना, या परिस्थितियां कुछ और होती हैं, चिंताएं रहती हैं। और चाहे पैतृक संपत्ति हो, ऐसे में आपके पास कितनी भी पैतृक संपत्ति हो, या तो वो वाद विवाद में फंस जाती है या तो उस संपत्ति का लाभ नहीं होता है। और चाहे धन हो, ऐसे में धन के मामले में संघर्ष रहता है अगर बृहस्पति इस प्रकार से हो। और सभी प्रकार के जो सुख मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए होते हैं, अगर बृहस्पति इस प्रकार से कमजोर होता है तो लाख प्रयास कर लें, सारे साधन हो जाएं आपके पास, तो भी सुख उस रूप में नहीं मिलता है। और सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति आपको मिलता नहीं है, और मिल भी जाता है तो उसकी जो शिक्षाएं हैं, उसकी जो चीज है, वो आपको पसंद नहीं आती है, आप विश्वास ही नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। ऐसा ये बृहस्पति के कमजोर होने से होता है। और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है, अपने आप को अकेला महसूस करता है ऐसा व्यक्ति। तो क्या करना है आपने, सबसे पहले आपने बृहस्पति को ठीक करना है। और इसको ठीक कैसे करें, देखिएगा, मैं ऑडियो के माध्यम से भी और लिख करके भी इनके उपाय भेज रहा हूँ। विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही आपको लाभ होगा। ये सबसे बड़ी चीज दिखाई दे रही है आपकी हथेली में। दूसरी बात अगर हम देखें, आपकी जीवन की रेखा इस तरह से पीछे की ओर आ रही है। एक बार जब जीवन में सेटल होने बैठ जाएंगे तो निश्चित तौर पे जो है उसमें चीजें अच्छी आएंगी, सुंदर स्थिति में आएंगी और आप उसका प्रयोग कर पाएंगे। मस्तिष्क रेखा आपकी इस तरह से आती हुई जा रही है, लेकिन नीचे से मिल रही है। कल्पना बहुत ज्यादा रहेगी। एक लंबी और हवाई यात्रा का मौका मिलेगा, सुखद यात्रा का। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन जब जब वृहस्पति इस तरह से कमजोर होगा तब तब चिंतातुर स्वभाव भी रहेगा। दूसरी बात, दूसरों की बातों में बहुत ज्यादा आ सकते हैं, दूसरों के दिमाग का सोचा हुआ कार्य ज्यादा पसंद आ सकता है और खुद की जो स्वतंत्र विचारधारा है उस पर कम विचार कर सकते हैं। तो थोड़ा सा परिवर्तन करना होगा। मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको दे दूंगा, उसको प्रॉपर करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। एक तो दूसरों की बातों में बहुत ज़्यादा ना आए और दूसरों के दिमाग का जो निर्णय है, है वो कितना भी पसंद आ जाए, एक बार उसका एनालिसिस जरूर करें। अपनी खुद की स्वतंत्र विचारधारा को ज़्यादा डेवलप करें, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो आपका करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी है, लेकिन बीच-बीच में टूट टूट कर आगे जा रही है और पूरी हथेली को पार कर रही है। ये जबरदस्त उतार चढ़ाव देता है जीवन में, करियर और धन के मामले में जबरदस्त उतार चढ़ाव। इसके लिए क्या करना है आपने देखिएगा, ये सबसे महत्वपूर्ण है। आगे जीवन में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव ना रहे, थोड़ा स्टेबिलिटी रहे, मान सम्मान प्रतिष्ठा बनी रहे और इसके कारण जीवन शानदार स्थिति में जाए जैसे आपकी हथेली है। तो क्या करना है आपको, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है और महालक्ष्मी का रात्रि का उपाय करना, ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। और फिर ये चीज़ ज़्यादा बलवती होगी, दो रेखाएं अपनी ही बलबूते पे स्वयं की मेहनत, स्वयं के परिश्रम से श्रेष्ठ सफलता आने वाले समय में हासिल करने वाले हैं। और उसके कारण यहाँ पे देखेंगे दो लकीरें हैं, बहुत शानदार स्थिति में। ये स्पष्ट तरीके से बता रही है कि देखिएगा आने वाले समय में, विशेषकर छप्पनवें वर्ष के बाद का, आपको एकाएक दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलता जाएगा।
और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, इसका आप साक्षात रूप में अनुभव करेंगे। दूसरा, ये लकीरें एक दूसरे को पावर दे रही है, तो आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, आप में तीव्र बुद्धि है, उसका पूरी तरह से आप उपयोग कर पाएंगे। आपके अंदर कुदरती तौर पे जो सोचने और समझने की शानदार शक्ति है, विशेष रूप में वो डेवलप ज़्यादा होगी, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म मिल जाएगा और आपका एक शानदार व्यक्तित्व उभर कर आएगा। और ऐसा व्यक्तित्व जन्म ले रहा है कि जीवन काल में एक बार कोई डिसीजन ले लिया तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आपके अंदर रहेगा और आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली यहाँ पे नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। और दूसरी बात देखेंगे, कहीं ना कहीं इसमें लकीरें हैं, तो अचल संपत्ति का भी आप लाभ प्राप्त करेंगे, ये दिखाई दे रहा है स्पष्ट तरीके से। तो ये चीज आपके लिए बहुत शानदार है। लेकिन एक मस्तिष्क रेखा से निम्न उच्च मंगल की तरफ भी रेखा जा रही है, तो थोड़ा सहनशीलता की कमी है, सहनशीलता की कमी है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा ज़्यादा है, लड़ने झगड़ने मारने मरने में ज़्यादा उतारू हो सकते हैं, इसकी संभावना को दिखा रहा है। तो मंगल को शांत करने के लिए क्या करना है? दिव्य सूर्य क्रिया में मंगल का उपाय करना है, चीजें बेहतरीन स्थिति में आएगी, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत बड़ी मात्रा में रहेंगी, ईश्वर में जबरदस्त और अटूट विश्वास बना रहेगा। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, आपको छू भी नहीं पाएगा। एक दयालु वाला व्यक्तित्व, दूसरों की मदद करने की भावना रखने वाला व्यक्तित्व आपका उभर कर आ रहा है, ये शानदार परिणाम देगा। दयालुता रहेगी, गुरुओं के प्रति श्रद्धा रहेगी और जो आपकी विद्वता है उस विद्वता के लोग कायल हो जाएंगे। जो आपका नॉलेज है दूसरों को टीच कर सके, ऐसी नॉलेज आपके अंदर दबी हुई है, वो निखर कर सामने आएगी और लोग उसका लोहा मानेंगे, ये दिखाई दे रहा है।
कर्म की उंगली अगर देखें, एक स्पष्ट रूप में शानदार स्थिति में खड़ी है और बृहस्पति पे प्रभाव डाल रही है। ये बड़ा शानदार है। ये आपकी मानसिक क्षमता को दिखा रहा है कि व्यक्ति की नेचुरल तरीके से जो मानसिक क्षमता है वो जबरदस्त है और केवल मानसिक क्षमता नहीं है, व्यक्ति की आध्यात्मिक क्षमता भी परिपूर्ण है और भाग्यशाली है व्यक्ति, स्वाभिमानी है, विवेकी है, औरों की मदद करने वाला है, बुद्धिमान है, भाग्यवान है। ये चीजें निखर रही हैं और आने वाले समय में निखरेंगी। ये उंगली हल्की रूप से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा है व्यक्ति के अंदर, नेम फेम पाने की इच्छा है, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत शानदार है। और यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली से बड़ी है हल्की रूप में। हमारा हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र कहता है, लिखा हुआ है उसमें कि अगर आपकी सूर्य की उंगली क्षणिक बड़ी हो आपकी बृहस्पति की उंगली से और आपकी कर्म की उंगली से, शनि की उंगली से छोटी हो क्षणिक मात्र भी, तो सही समय आने पर ऐसा व्यक्ति यश की प्राप्ति करता है। मतलब आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले होंगे, फेम पाने वाले होंगे और सफलता निश्चित ही आपको मिलने वाली है, ये बता रही है। अब यहाँ पे एक चीज और देखेगा, सबसे छोटी उंगली आपकी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की ललक भी आपके अंदर जबरदस्त रूप में रहने वाली है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है, तो धन के प्रबंधन में कमी रहेगी, कम्युनिकेशन स्किल्स में भी हल्की कमी रहेगी, अपने को सही तरीके से अभी जाहिर करने की जो क्षमता है उसमें हल्की कमी है। बृहस्पति के कारण चीजें दबी हुई है, फाइलिंग, डॉक्यूमेंटेशन, अकाउंटिंग, ऐसे में थोड़ी कमी को दिखा रहा है ये, लेकिन आगे चलकर ये कमियाँ पूरी होंगी। अब एक चीज और देखिएगा, यहाँ पे सभी उंगलियों का जो झुकाव है ये मिडिल फिंगर की तरफ है, तो ऐसे में शनि के जो नैसर्गिक गुण हैं नेगेटिव वाले, वो प्रबल हो रहे हैं। जब भी आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे, बकरी में होंगे, उसका प्रभाव जीवन पर गहरा और थोड़ा लंबा पड़ेगा। क्या पड़ेगा? ऐसे में कई बार दुखी से हो जाएँगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी रहेगी। इन बातों को ये देगा, इसका कोई उपाय नहीं है, ये नैसर्गिक है। जब जब शनि साढ़े सात ढैया में आएगा, बकरी में आएगा, ये फल देगा।
अंगूठे के बारे में हमने बता दिया है, रेखाओं के बारे में बता दिया है। अब हम चलते हैं आपके पर्वतों पे। पर्वतों में भी मैंने शुक्र के बारे में पूरी तरह से बता दिया है। हाँ, इसका उपाय है दिव्य योग ध्यान क्रिया, और वैसे भी थोड़ा मैं उपाय दे दूंगा, इसका जरूरी है करना। निम्न मंगल अगर देखें, ये बली होता जा रहा है, उभर रहा, क्षण भंगुर वाला गुस्सा और सहनशीलता की कमी दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़े की ओर ये ले जा रहा है, परिवार में कलह स्थिति की ओर ये ले जा रहा है। व्यक्ति सोचता है यार मैं तो कुछ नहीं कर रहा हूं, फिर भी मेरे ही ऊपर दोषारोपण हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये मंगल इन चीजों को देता है, और वृहस्पति खराब हो तो मंगल का प्रभाव और भी बढ़ता है। निम्न मंगल भी आपका जो है, उच्च मंगल भी जबरदस्त उभर गया है, पराक्रम को दे रहा है। और पराक्रम जब बुद्धि के साथ मिलता है तो संभाल नहीं पाता है चीजें, ठीक है ना। देखो जैसे आपकी टीवी है, टीवी चल रही है, उसको एक निश्चित पावर मिलती है तो वही सही चलता है, और एकाएक उसको पावर बहुत ज़्यादा मिल गई तो वो फूक जाएगी, सबको समाप्त कर लेगी, अति बली पावर जब उससे मिलेगा तो। तो वैसे ही मस्तिष्क से अगर सीधा पावर मिल गया, पराक्रम बहुत ज़्यादा मिल गया, तो व्यक्ति के अंदर सहनशीलता की कमी होती है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा एकदम पैदा हो जाता है नेचुरल तरीके से, व्यक्ति समझ नहीं पाता है। तो क्या करना है आपने, दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया और उसमें मंगल का उपाय, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे देखें वृहस्पति की हमने समझ लिया है। शनि की स्थिति देखें, शनि की स्थिति बहुत अच्छी है, कोई गलत फल नहीं दे रहा है। हाँ, थोड़ा सुबह उठने में आलस्य आ सकता है, लेकिन गंभीर किस्म के व्यक्तित्व की ओर आपको ले जा रहा है। सूर्य भी अच्छे परिणाम दे रहा है, लेकिन जब इस प्रकार का यौ जैसा साइन बनता है तो चीजों में हल्की असफलता को दिखाता है। सारे जो अच्छे परिणाम हैं उनको बदलने की कोशिश करता है। और यहाँ पे धीरे धीरे आप देखेंगे बहुत सारी रेखाएं प्रॉपर तरीके से समांतर एक दूसरे के ऊपर की ओर जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, छोटी छोटी रेखाएं। तो ये रेखाएं बताती है कि जो ये योग बना रहा है आपके विचारों को बिखार बिखेर रहा है। कभी कुछ करना चाह रहे होंगे, कभी कुछ करना चाह रहे होंगे। अतएव चाहे वो व्यापार हो, चित्रकारी हो, कला हो, कौशल हो, कोई भी काम हो, विशेष काम में उन्नति नहीं कर पा रहे हैं, ये इस चीज को दिखा रही है। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसको जरूर करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा।
छोटा काम भी करेंगे तो नीम फीम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे भी अच्छी खासी रेखाएँ हैं, ये बहुत शानदार है। सेवा भाव भी आपके अंदर रहने वाला है। दो चार भाषाओं के भी ज्ञाता हैं और बुढ़ापे में विशेषकर छप्पनवें वर्ष के बाद का जो समय है, उससे लेके अंत तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। व्यापारिक समझ जबरदस्त रहेगी। समाज में अपने को जाहिर करने की जो सामर्थ्य है, जो शक्ति है, वो प्रबल रूप से आएगी। और तन से खूबसूरत रहेंगे, वाणी से खूबसूरत रहेंगे और बुद्ध भी अच्छी स्थिति में आ रहा है तो हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। योजना बनाकर चलेंगे, अच्छा खासा फायदा होगा। जो भी काम प्रारंभ करेंगे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, पूरा अवश्य करेंगे। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे, सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगे, फायदा उठाएँगे पूरा। और व्यापारिक कार्यों में आने वाले समय में विशेष सफलता की प्राप्ति होगी। चंद्रमा बड़ा खूबसूरत दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे उठा हुआ है, यहाँ पे बैठ गया है, यहाँ पे उठ गया है। तो ये क्या कर रहा है, शुक्र के साथ मिलकर अभी परिणाम थोड़ा दूषित दे रहा है। मन गड़बड़ रखी हुई है, मानसिक परेशानी से ग्रसित है। कभी-कभी भावुकता बहुत ज्यादा दे देता है, ये इमोशनली परेशान करता है आपको। और कभी-कभी आपका मन अच्छा नहीं रहता, ये कह रहा है, बेचैन हो जाता है, व्याकुल हो जाता है, भटक जाता है, कार्यों में नहीं लगता है, जी नहीं लगता है। और थोड़ा-थोड़ा इसका असर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पे होता है। पेट की दिक्कतें हल्की दिखाई दे रही हैं, लेकिन नींद आने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा, इसको दिखा रहा है। तो इसके लिए भी मैं एक विशेष उपाय दे रहा हूं, इसको जरूर करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। कुल मिला के बात करें तो आपका जो बृहस्पति है और आपका जो शुक्र है, उसके परिणाम अच्छे नहीं हैं, जिसके कारण जीवन में उतार चढ़ाव से लेके विभिन्न प्रकार के विकार, विभिन्न प्रकार की उलझने, विभिन्न प्रकार की समस्याओं आ रही हैं। ये सब चीज़ों को अगर हम केवल बृहस्पति और शुक्र को ही अगर ठीक कर लेते हैं तो चीज़ें अपने आप अच्छी होने बैठ जाएंगी और जीवन बहुत सुदृढ़ और बहुत शानदार स्थिति में गुजरना शुरू हो जाएगा। तो दो चीज़ें हैं, एक तो मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया और सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूं, ठीक है ना। बहुत सरल व्यायाम है, प्राणायाम है, करने की कोशिश करें, लेकिन विधि बहुत अच्छी रखें, समय का ध्यान रखें, अनुशासन में रहें, ठीक है ना। दूसरा मैं आपको बृहस्पति का प्राकृतिक उपाय दे रहा हूं, बहुत जरूरी है। और तीसरा मैं शुक्र का माला जाप दे रहा हूँ जो बहुत ज़रूरी। तो इन तीन चीज़ों को आपको करना है, निश्चित ही अपने आप जीवन में सफलता मिलेगी, कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।